चलिए जी, thank you so much for coming back. मेरा नाम है Sunil Adhikari और आप देख रहे हैं Spoken English Classes. कैसे हैं बच्चे लोग सारे? चलिए जी, डे 66 हम आज स्टार्ट करने वाले हैं। वापस से मैं हाजिर हूं आपके साथ पांच नए इंग्लिश वोकेबलरी डेवलपमेंट वर्ड्स लेके, और ये सारे वर्ड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे आप गवर्नमेंट Competition Exam की तैयारी कर रहे हैं, चाहे एंट्रेंस एग्जामिनेशन की, या फिर आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में इंग्लिश जो लैंग्वेज आपका सब्जेक्ट है वहां पर भी अच्छी वोकेबलरी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप अगर The Hindu पढ़ते हैं, the times of India पढ़ते हैं, इंडियन एक्सप्रेस पढ़ते हैं, तो वहाँ पर भी ये सारी इंपॉर्टेंट वोकेबलरी आपको मिलती है डेली बेसिस पे, राइट। चलिए स्टार्ट करेंगे आज का वीडियो। पहला वर्ड है आज के सेशन का disperse. D I S P E R S E, disperse मतलब होता है बिखर जाना या फिर डिस्ट्रीब्यूट कर देना। डिस्पर्स होता है, आ, पहले भीड़ एकजुट हो रही थी, जैसे ही लेक्चर खत्म हुआ the crowd gets disperse, मतलब बिखर गए हैं, अपनी अपनी जगह चले गए हैं। सिनोनिमस की बात करें तो स्कैटर्ड हो जाना, बिखर जाना, फैल जाना, डिस्ट्रीब्यूट हो जाना, राइट, और स्प्रेड हो जाना, राइट। तो ये डिस्पर्स के सिनोनिमस हैं। एंटोनिमस में अगर नजर डालें, अपोजिट वर्ड होता है एंटोनिमस, मतलब गैदर होना, एक साथ होना, असेंबल होना। तीन चार चीजों को इकट्ठा करके जब एक चीज हम बनाते हैं that is called assemble. यहां तक क्लियर हो रहा है? चलिए एग्जाम्पल से थोड़ा और क्लियर करते हैं इस वर्ड को, डिस्पर्स को। When the meeting was over the group dispersed. जैसे मैंने आपको बताया इनिशियल वे में, स्टार्टिंग में ही, जब भी मीटिंग ओवर हुई या जैसे ही मीटिंग ओवर हुई, ग्रुप जो है अपनी अपनी जगह चले गया। ग्रुप में जितने भी मेंबर्स थे वो अपने अपने स्थान पे, पोजीशंस में मीटिंग के बाद अपने अपने डिपार्टमेंट में चले गए हैं। हो रहा है बच्चों क्लियर? चलिए let's move on to the second word of today's session, that is displeasure. Pleasure नाम सुना है आपने? प्लेजर मतलब खुशी होना, आनंदमय होना, जॉयफुल होना। डिसप्लेजर, डिस मतलब डिस लग गया आगे तो क्या हो गया, वो थोड़ा अनप्लेजरेबल हो गया, मतलब नाराजगी होना। पहले बहुत खुश थे, अब डिसप्लेजर लग गया तो नाराजगी होना, नाखुश होना, सैड फील करना किसी भी वजह से, ये इसके क्या बन जाएंगे सिनोनिमस। थोड़ा और देख लेते हैं। अनॉयंस होना, चिड़चिड़ा होना या किसी बात से नाराज हो जाना, एंगर, इरिटेशन, अपसेट होना, राइट। तो ये सारे इसके सिमिलर वर्ड्स बनते हैं। अपोजिट वर्ड की बात करें तो प्लेजर हो गया, सेटिस्फैक्शन हो गया, जॉयफुल हो गया। जब आप बहुत हैप्पी हैप्पी जॉयफुल नजर आते हैं that is called pleasure. Example देखते हैं। He made no attempt, absolute no attempt to hide his displeasure at being kept waiting. बहुत बार होता है, आपके साथ भी हुआ होगा, मेरे साथ तो बहुत बार होता है। जब भी हम किसी गेस्ट को लेने जाते हैं और थोड़ा बहुत भी लेट हो जाते हैं तो वो बहुत चिढ़ जाते हैं या नाराज़ हो जाते हैं, मतलब फेस से लग जाता है उनके, राइट। या आपके साथ भी होता है, आप कहीं गए थे और किसी को आपने बुलाया था और वो बहुत लेट अराइव हुए उस जगह पे, राइट। हो सकता है आप और फ्रेंड कहीं जा रहे हो, घूमने जा रहे हो और आपने अपने फ्रेंड को बोला हो कि इतने टाइम पे आ जाइएगा और वो नहीं आ पाए हैं, तो डिसप्लेजर जो है आपके फेस पे दिख जाता है, राइट। तो इस वर्ड में, सेंटेंस में भी उन्होंने यही बोला है कि भैया उन्होंने बिल्कुल कोशिश नहीं की कि भाई चिड़चिड़े थे या नाराज़ थे, तो उनकी नाराज़गी उनके चेहरे से ही झलक रही थी। The way he is talking, उनके बात करने के तरीके से पता लग रहा था कि वो डिसप्लेजर महसूस कर रहे हैं या फील कर रहे हैं। पूरा बच्चों के लिए चलिए, थर्ड वर्ड है आज के सेशन का dispose, D I S P O S E. Dispose मतलब होता है निपटाना, आ, समाप्त करना। डिस्पोजेबल वैसे हम वेस्टेज के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा पढ़ते हैं न्यूज़पेपर्स वगैरह में कि डम जो है डिस्पोज कर दीजिए, जो वेस्टेज है वो डिस्पोज कर दीजिए, राइट। तो गेट रिड ऑफ मतलब बाहर फेंकना, कूड़ा बाहर फेंकना, गंदगी बाहर फेंकना, थ्रो अवे, डम कर देना, जंक जो है जंक कर देना, राइट। सिमिलर वर्ड्स की अगर बात, सॉरी एंटोनमस की अगर बात करें तो रिटेन मतलब अपने पास ही रख रखना, एक्वायर करना, कीप, राइट, अपने पास ही रखे रखना, ये इसके एंटोनमस होते हैं, अपोजिट वर्ड होते हैं। एग्जाम्पल की बात करें, the waste is disposed of in the North Sea, जो हमने वेस्ट था वो नॉर्थ सी में हमने डिस्पोज कर दिया। तो डिस्पोज मतलब क्या होता है? अपने से दूर कर देना, गंदगी को, पर्सन को, किसी भी चीज़ को जो आपके अब इतनी आ, अच्छी नहीं रही या यूजफुल नहीं रही, ऑब्सोलीट हो गई है, right, no longer in use, no longer benefit for you, तो वो सारी चीज़ों के लिए हम डिस्पोज को हम यूज में लेते हैं। फोर्थ वर्ड है आज के सेशन का disrupt, D I S R U P T. Disrupt मतलब नाकाम करना, किसी की कोशिश को नाकाम करना, किसी को बीच में ही रोक लेना, किसी को वो टास्क को पूरा ना करने देना, that is called disrupt, right. इसको हम डिस्टर्बेंस भी बोल सकते हैं या डिस्टर्ब करना, इंटरप्ट कर देना, राइट, कि I am studying for past two hours then suddenly my friend disturbed me और डिस्टर्ब्ड मी, राइट, इंटरप्ट कर देना, अनसेटल कर देना। सेटल होता है कि भाई सेटल पेस पे जा रहे थे, अनसेटल हो गए हम, जैसे ही कोई रास्ते में हमारा हर्डल आया, कोई पत्थर आया, कोई uh, हिंड्रेंसेस या कोई भी दिक्कत आई, राइट। एंटोनमस की अगर बात करें तो ऑर्गेनाइज करना, अरेंज करना, हेल्प करना, राइट, मतलब आ, उस पाथवे में उसको रोकना नहीं, जाने देना, उसको कंटिन्यू करने देना, वो होता है हमारा इसका एंटोनमस। एग्जाम्पल की बात करें, the strike disrupted the fight sorry flight to New Delhi. The strike, strike हो सकता है यहाँ पर जो हमारे फ्लाइट्स वाले हैं, केबिन क्रू वाले हैं, उनकी स्ट्राइक चल रही हो जिसकी वजह से फ्लाइट्स वहाँ से टेक ऑफ नहीं हो पा रही हो, या फिर वेदर जो हो वो फेवरेबल ना हो जिसकी वजह से हमारी जो फ्लाइट है वो टेक ऑफ नहीं हो पा रही हो, राइट। तो डिस्टर्ब हो गई थी फ्लाइट उस पर्सन की जो कि न्यू दिल्ली जाना चाहता था या न्यू दिल्ली से कहीं और जाना चाहता था। डिस्टर्प्टेड मतलब कि इंटरप्ट हो गई है किसी भी वजह से, मे बी इस केस में फ्लाइट किस वजह से स्ट्राइक थी वर्कर्स की, maybe the cabin crew members, maybe the management workers, maybe the airlines workers, right, कुछ भी हो सकता है। तो डिसरप्ट मतलब होना कि रुक गई थी, स्टॉप हो गई थी किसी भी वजह से। ओके, फिफ्थ वर्ड है आज के सेशन का डिस्टिंग्विश। डिस्टिंग्विश, डिस्टिंग्विश मतलब होता है अंतर करना, डिफरेंस पैदा करना, कंपैरिजन करना, किसी भी चीज़ों को दो पॉइंट ऑफ व्यू से डिवाइड करके उनको समझना, पढ़ना। आ, अगर आप एकेडमिक्स में होंगे तो ये वर्ड बहुत आपने सुना होगा, distinguish between this and this, difference between this and this, तो वो सेम चीज़ है यहाँ पर। डिफरेंशिएट क्रिएट करना, डिवाइड करना, आइडेंटिफाई करना, कंपेयर करना, right. You have an antonyms called combine करना, यूनाइट करना। मतलब अगर आप अलग अलग कर रहे हैं समझने के लिए तो इसका अपोजिट क्या होगा, एक कर देना, कंबाइन कर देना, यूनाइट कर देना, right. Let's move on to the example. It is very difficult to distinguish one twin from the other. होता है ना, uh, कब जो ट्विन होते हैं, ट्विन्स मतलब एक जैसे दिखने वाले दो बच्चे होते हैं जिनका बर्थ एक ही टाइम पे हुआ है, राइट। uh, उनको आइडेंटिफाई करना कभी कभी बहुत मुश्किल हो जाता है। आई होप सो, या आपकी कहीं ना कहीं फ्रेंड में, फैमिली सर्कल में या फिर स्कूल्स वगैरह में ट्विन आपने देखे ही देखे होंगे। जिन बच्चों ने देखे हैं प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा मुझे, राइट। थोड़ा सा इंटरेस्टिंग करते हैं आज के सेशन को, आज के सेशन को। आ, तो उनको आइडेंटिफाई करना बहुत मुश्किल हो जाता है, कभी कभी उसका फ़ायदा उठा लेते हैं, कभी कभी वो बहुत नेगेटिव भी हो जाता है उनके लिए, राइट। तो इस सेंस में हम डिस्टिंग्विश को यूज़ में ले सकते हैं कि भाई उनको आइडेंटिफाई करना, उनको डिफरेंशिएट करना, उनको अलग अलग करना बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि दोनों सेम दिखते हैं, स्कूल ड्रेस में सेम लगते हैं, हेयर कट भी सेम है, जो फेस का कलर है वो भी सेम है, स्किन कलर सेम है, language the the way they spoke same है, तो वहाँ पर डिस्टिंग्विश करना बहुत मुश्किल हो जाता है, राइट। तो ये थे आज के पांच वर्ड। चलिए क्विकली रिवाइज कर लेते हैं इनको। पहला वर्ड था डिस्पर्स, बिखर जाना, अलग हो जाना। भीड़ के बाद, भीड़ इकट्ठा होने के बाद जो भीड़ अलग हो जाती है, डिस्पर्स हो जाती है, अपनी अपनी जगह चली जाती है, that is called disperse. Displeasure, ना खुश होना, नाराजगी दिखाना। डिस्पोज, गंदगी को डम में, कचरेदान में, कूड़े में डाल देना। डिसरप्ट करना, आ, रोकना, इंटरप्ट करना, डिस्टर्ब करना, राइट। फिफ्थ वर्ड था डिस्टिंग्विश, अंतर करना, डिफरेंस करना, कंपेयर करना। पूरा बच्चों को क्लियर? तो ये थे आज के पांच वर्ड। उम्मीद कर रहा हूँ सेशन पसंद आया होगा। वीडियोस कैसे लग रहे हैं प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा। मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करना मत भूलिएगा। लिंक आपको सारे कहाँ मिलेंगे, कहाँ मिलेंगे, कहाँ मिलेंगे, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे लिंक। आपको इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा, फेसबुक का लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर सकते हैं वहाँ पर। अगर आप स्टूडेंट हैं, चाहे एंट्रेंस एग्जामिनेशन, चाहे गवर्नमेंट एग्जामिनेशन, चाहे आप एकेडमिक्स में बोर्ड एग्जामिनेशन के स्टूडेंट हैं, मैं वहाँ पर इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन डालता रहता हूँ। तो डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम ग्रुप का भी आपको लिंक मिल जाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। जब तक पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा।